नमस्कार, आप देख रहे हैं Cityweb न्यूज़। मैं प्रीति चंद्रा एक बार फिर हाजिर हूँ saharanpur बुलेटिन की बड़ी खबरों के साथ। नए वेरिएंट से न हो परेशान, आपात स्थिति से निपटने को पूरे इंतजाम। दक्षिण अफ्रीका में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मरीज मिलने के बाद एक बार फिर अलर्ट जारी कर दिया है। जिले में अभी तक नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का मरीज भले ही ना मिला हो, लेकिन स्वास्थ्य विभाग कोरोना के प्रति सजग है। ऑक्सीजन के साथ साथ बेड, दवाइयां और वेंटिलेटर की पर्याप्त व्यवस्था है। जहां कमी है उसे दूर किया जा रहा है। साथ ही टीकाकरण कराने पर भी खास जोर दिया जा रहा है ताकि कोई संकट आए तो भी जानलेवा खतरा कम से कम हो। नन्हे मुन्नों ने कहा, सांसें हो रही कम, पेड़ लगाएंगे हम। डेलमंड स्कूल के नन्हे मुन्नों ने किया पौधारोपण। बेहट रोड स्थित डेलमंड इंटरनेशनल स्कूल के नन्हे मुन्नों ने आज सोमवार को नगर निगम के सहयोग से बेहट रोड पर पौधारोपण किया और शहर को कार्बन न्यूट्रल बनाने में सहयोग का संकल्प लिया। पौधारोपण कराने वाले बच्चों के हाथ में सांसें हो रही कम, पेड़ लगाएंगे हम और इंच वन प्लांट वन नारे लिखी तख्तियां ले हुए थे। स्कूल प्रधानाचार्य सोनाली ऋषभ मैनी ने बच्चों को बताया इस दौरान कि पौधों का व्यक्ति के जीवन में सामाजिक और आध्यात्मिक महत्व है। पौधों से हमें केवल ईंधन और दवाइयां ही नहीं, प्राण वायु ऑक्सीजन भी मिलती है। प्राथमिक विद्यालय पुआरका जनपद saharanpur के प्रांगण में बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा संचालित समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत दिव्यांग बच्चों हेतु ब्लॉक स्तरीय क्रीड़ा प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। ब्लॉक पुआरका के बेसिक विद्यालयों में पढ़ने वाले दिव्यांग बच्चों द्वारा इस कार्यक्रम में अपनी उत्कृष्ट प्रतिभा का प्रदर्शन किया गया। इस क्रीड़ा प्रतियोगिता में ब्लॉक के 50 बच्चों ने प्रतिभाग किया। वहीं आपको बता दें कि प्राथमिक स्तर पर 100 मीटर दौड़ में पुआरका का अबूजर प्रथम, मांडला का कन्हैया द्वितीय और मांडला का राघव तृतीय स्थान पर रहा। तीन चरण में बनाई जाएगी मां शाकुंभरी देवी स्टेट यूनिवर्सिटी। मां देवी शाकुंभरी स्टेट यूनिवर्सिटी के शिलान्यास कार्यक्रम की तैयारियां अंतिम चरण में चल रही हैं। पुआरका में मां शाकुंभरी देवी स्टेट यूनिवर्सिटी की नींव 2 दिसंबर को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और सीएम योगी आदित्यनाथ रखेंगे। वहीं जनसभा भी करेंगे। जिला प्रशासन शिलान्यास और जनसभा की तैयारियों में जुटा हुआ है। मां शाकुंभरी देवी स्टेट यूनिवर्सिटी का निर्माण तीन चरणों में होगा। पहले चरण में प्रशासनिक ब्लॉक और छात्रावास बनेंगे।
सीएम योगी के saharanpur दौरे में कोविड प्रोटोकॉल का पालन करना अनिवार्य। saharanpur में सीएम योगी आदित्यनाथ व केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह प्रस्तावित विश्वविद्यालय का शिलान्यास करेंगे। मंडलायुक्त लोकेश एम ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि मुख्यमंत्री के संभावित दौरे को ध्यान में रखते हुए सभी तैयारियाँ पूरी करने के साथ साथ कार्यक्रम स्थल पर कोरोना के नए वेरिएंट को ध्यान में रखते हुए कोविड 19 प्रोटोकॉल के नियमों का सख्ती से पालन करना अनिवार्य रहेगा। सीसीटीवी फुटेज बनी हमलावरों तक पहुँचने में मददगार। दो दिन पूर्व दिन दिहाड़े सीमेंट व्यापारी आशीष के साथ मारपीट कर गोली मारने वाले मामले में जहाँ थाना पुलिस की तीनों टीमों और एसओजी द्वारा सीसीटीवी फुटेज के आधार पर लगातार बाइक सवार हमलावरों की तलाश तेज की हुई है, तो कुछ संदिग्ध युवकों को पूछताछ के लिए थाने पर लाया गया है। उधर थाना पुलिस का कहना है कि बहुत ही जल्द हमलावरों की पहचान कर मामले का खुलासा कर दिया जाएगा। बता दें कि घायल पक्ष के परिजनों द्वारा थाने पर एक नामजद और 12 अज्ञात हमलावरों के विरुद्ध तहरीर दी है, जिसके बाद हमलावरों के खिलाफ संगीन धाराओं में रिपोर्ट दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी गई है। खेतों पर लगाए हजारों रुपए कीमत के तार बांड खंबे चोरी। नगर के देवबंद रोड निवासी किसान अशोक राणा पुत्र शो सिंह ने बताया कि उनके द्वारा अपने खेतों पर खड़ी फसलों को गोवंश से बचाने के लिए 40 सीमेंटेड खंबे और लोहे के तार लगाए गए थे, लेकिन बीती रात्रि अज्ञात चोरों द्वारा सभी खंबे और तारों को चोरी कर लिया गया। सुबह होने पर जब किसान खेतों पर गया तो चोरी हुए खंबे देख दंग रह गया। पीड़ित किसान ने तहरीर देकर चोरी की रिपोर्ट दर्ज की और कानूनी कार्रवाई करने की मांग की है। अम्बेटा पुलिस ने एक वारंटी को पकड़ा, कार्रवाई करते हुए भेजा जेल। ssp के आदेशानुसार पुलिस द्वारा अपराधियों को पकड़ने के लिए चलाए जा रहे अभियान में नकुड़ कोतवाली अंतर्गत अम्बेटा चौकी प्रभारी विपिन त्यागी ने पुलिस टीम के साथ मिलकर खेड़ा अफगान के निकटवर्ती ग्राम जाफरपुर रनियाली से एक वारंटी सुंदर उर्फ राजेंद्र पुत्र अन्य को गिरफ्तार किया। चौकी प्रभारी ने बताया कि सुंदर उर्फ राजेंद्र काफी समय से वांछित चल रहा था, जिसको आज गिरफ्तार करते हुए कार्रवाई करने के बाद जेल भेज दिया गया है। थाना मिर्जापुर पुलिस ने किया चोरी की घटना का खुलासा, दो शातिर अभियुक्त हुए गिरफ्तार। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक akashtomar के निर्देशानुसार जनपद में अपराधियों के विरुद्ध चलाए जा रहे धरपकड़ अभियान के अंतर्गत थाना मिर्जापुर पुलिस ने अभियुक्त मोहम्मद अहमद शाकिर को कब्जे से चोरी किए एक संदूक व उन्नीस सौ रुपये की नकदी सहित गिरफ्तार कर जेल भेजा।
सर्किट हाउस सभागार में आज प्रदेश के गन्ना विकास व चीनी मिल विभाग के मंत्री सुरेश राणा ने प्रेस वार्ता कर विपक्षी दल पर निशाना साधते हुए कहा कि 10 सालों में सपा बसपा सरकार ने 30 चीनी मिलों को बंद किया और 21 चीनी मिलों को कौड़ियों के भाव बेच दिया।
तो दी ही है। साथ ही साथ सात से बारह तक उत्तर प्रदेश में 21 चीनी मिलों को कोड़ियों के दाम बेचा गया 19 चीनी मिलों को बंद किया गया 12 से 17 तक सपा सरकार में 11 चीनी मिलों को बंद तो दी ही है।
वहीं सपा और बसपा पर निशाना साधते हुए मीडिया से बातचीत के दौरान क्या कहा, सुनिए।
साथ ही साथ सात से बारह तक उत्तर प्रदेश में 21 चीनी मिलों को कोड़ियों के दाम बेचा गया 19 चीनी मिलों को बंद किया गया 12 से 17 तक सपा सरकार में 11 चीनी मिलों को बंद किया गया। मानो 10 वर्षों में सपा बसपा के उत्तर प्रदेश में 30 चीनी मिलों को बंद किया गया और 21 चीनी मिलों को कोड़ियों के दाम बेचा गया। किसान भाइयों ने कहा, हम बधाई देंगे योगी जी को कि उन्होंने प्रदेश में दर्जनों नई शुगर मिल लगाई 20 से ज़्यादा मिलों की क्षमता विस्तार किया और saharanpur में भी नौ वर्षों से जो बंद थी दया शुगर मिल, उस दया शुगर मिल को भी चलाने का काम योगी आदित्यनाथ जी ने किया। पूरे पश्चिम से लेके पूरब तक, दक्षिण से लेके उत्तर तक लगातार किसान भाइयों की गाड़ी कमाई से जो बनी हुई मिलें, अब saharanpur में ही आप देखो, हज़ारों करोड़ से बनी हुई मिल आप जहाँ बैठे हैं, इससे सौ कदम की दूरी पर मिल का प्रांगण शुरू हो जाता है। बेशकीमती ज़मीन में बनी हुई शुगर मिल को कोड़ियों के दाम बेच दिया गया। अब लगातार हम लोग प्रयास कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में विषय है, हम लोगों की मंशा है कि चाहे बिड़वी शुगर मिल हो, चाहे शाकुंभरी मिल हो, इन तमाम मिलों को चलाना है। और आदरणीय योगी जी ने ब्लूप्रिंट तैयार किया है कि उत्तर प्रदेश में हम कोई भी शुगर मिल ऐसी जो किसान को कठिनाई होती है उस मिल को बंद नहीं रहने देंगे। जो मामला न्यायालय में है, न्यायालय में सरकार बहुत मजबूती के साथ पैरवी कर रही है। जैसे दया शुगर मिल चलाई है, अन्य शुगर मिलों को भी हम लोग चलाने वाले।
खबरों का बुलेटिन आपको कैसा लगा अपने विचार हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। हर laetest अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।